Hello hi friends, welcome back to my channel. So basically आज जो हम करने जा रहे हैं वो एक छोटा सा फंक्शन राइटिंग करेंगे और इस फंक्शन का हमारा जो मेन एजेंडा होगा वो ये है कि हम डील से जो है डेटा इंश्योरेंस वाले फॉर्म में ट्रांसफ़र करेंगे, पुश कर रहे हैं बेसिकली हम डेटा। तो उसके लिए हमने छोटा सा एक फंक्शन लिखा है। अभी जैसे मैंने यहाँ पे एक डील Create करी है, तो ये जो इस डील का डेटा है अभी यहाँ पे Create रिकॉर्ड हो गया है इंश्योरेंस के अंदर। तो अगर मैं इंश्योरेंस वाला फॉर्म ओपन करूँ तो मुझे उसमें दिखना चाहिए डेटा। ये मेरा रिकॉर्ड Create हो गया है यहाँ पे। तो जैसे ही मैंने डील पे Create करी है वैसे ही मेरा इंश्योरेंस में डेटा पुश होके वो Create हो गया है। तो अब हमने ये कैसे किया, इसके लिए हमने वर्कफ्लो लगाया था। वर्कफ्लो में फंक्शन लगाया हुआ है, फंक्शन से हमने रिकॉर्ड को Create भी करवाया है और अपडेट भी करवाया है। अगर लीड में कोई रिकॉर्ड अपडेट होता है तो वो यहाँ पे भी अपडेट हो जाए सेम रिकॉर्ड। तो सबसे पहले हम सेटिंग में जाते हैं, वर्कफ्लो में जाते हैं। वर्कफ्लो एक जो बनाया हुआ है Create के लिए वो है कन्वर्ट टू इंश्योरेंस, ये मैंने Create पे बनाया हुआ है। कंडीशन Create है, कोई कंडीशन नहीं दी हुई है। ये रहा फंक्शन, फंक्शन देख लेते हैं, एडिट। सबसे पहले आर्ग्यूमेंट लेते हैं। आर्ग्यूमेंट जो लिए हुए हैं वो डील आईडी ली हुई है, मतलब मॉड्यूल मैंने यहाँ से आईडी लिया हुआ है, यहाँ से मॉड्यूल सेलेक्ट किया, यहाँ से मैंने आईडी सेलेक्ट कर ली। इसके बाद सबसे पहले मैंने where equals to zoho dot C R M get record by I D से मैंने रिकॉर्ड की, यानी कि डील वाले मॉड्यूल की जो भी आईडी यहाँ पे एंटर है उस आईडी के थ्रू सारा डेटा फेच करा लिया। अगर मैं इसको इन्फो में देखूं तो एक आईडी भी हम ले ही लेते हैं, डील। तो मैं ये आईडी ले रही हूँ और इसको एग्जीक्यूट कर रहे हैं हम। यहाँ मैंने आईडी एंटर करी। अब उसमें जितना भी रिकॉर्ड है वो मेरे पास यहाँ पे रिस्पॉन्स में आ गया है, ये सारा डेटा आया है।
ठीक है। सो, अभी मैं इसको वापस से कमेंट कर देती हूँ। तो मैंने आईडी से क्या किया है, सारा डेटा फेच करवाया है और मैंने उसको इन्फो में यहाँ पे डिस्प्ले भी करवाया है। इसके बाद मैं आती हूँ, मैंने यहाँ पे एक वेरिएबल लिया है नेम से, वेर मैंने वेरिएबल ये लिया था तो डॉट करके मैंने डील का नेम गेट कर लिया, यानी कि ये जितना भी डेटा आ रहा है इसमें ये डील नेम है, मैंने वहाँ से उसका डील नेम गेट कर लिया है, इस वेरिएबल के अंदर से निकाला है मैंने। फिर मैंने एक मैप बना दिया आई मैप के नाम से। आई मैप एक वेरिएबल है, मैप हम इस तरीके से बनाते हैं। फिर मैंने आई मैप के अंदर नेम को पुट करा दिया है, यानी कि ये वाला जो नेम आया है और जो मेरा इंश्योरेंस वाले में नेम है, यानी कि इंश्योरेंस मॉड्यूल में जो नेम है उसमें मैं ये वाला नेम उस नेम में पुट कर रही हूँ। तो यहाँ पे क्या नेम है, यही नेम को मैंने यहाँ पे मेंशन किया है, इसमें मैंने इसका नेम पुट करवा दिया है। रिस्पॉन्स में मैंने यहाँ पे दिया है Create रिकॉर्ड करवाया है, zoho dot C R M dot create record, insurance का मॉड्यूल है, आई मैप का डेटा पुट करवाया है, यानी कि ये वाले मैप का डेटा पुट करवाया है मैंने। इन्फो करवा लिया मैंने रिस्पॉन्स को, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रिस्पॉन्स आया है मेरा इसमें। इसके बाद मैंने यहाँ पे एक इंश्योरेंस की आईडी भी गेट कराई, यानी कि जैसे ही मेरा वहाँ पे रिकॉर्ड Create हो जाए वो आईडी मैं यहाँ पे भी यानी कि डील के अंदर भी गेट करा रही हूँ, ताकि मुझे ये पता चल जाए कि इसके अगेंस्ट में इंश्योरेंस की आईडी क्या है। ये है फॉर्म की आईडी हम गेट करा रहे हैं। तो यहाँ से मैंने आईडी गेट करी है, जैसे ही यहाँ से Create हुआ तो जो भी आईडी नई Create हुई है वो आईडी मैंने रिस्पॉन्स में से गेट कर ली है। यहाँ से गेट करने के बाद मैंने इंश्योरेंस आईडी को इन, अ, ये वाली आईडी को इंश्योरेंस आईडी में पुट करा दिया है और उसी पे ही मैंने क्या किया है, उस रिकॉर्ड को, डील वाले रिकॉर्ड को अपडेट करा दिया, क्योंकि मैं यहाँ से तो मैं डील Create ही कर रही हूँ, लेकिन यहाँ पे मैंने उसको अपडेट भी करा दिया, यानी कि डील वाले मॉड्यूल में मैंने इंश्योरेंस आईडी को अपडेट भी करा दिया है। बस ये हमने इतना ही करवाया है। जैसे ही अब हम यहाँ पे Create कर रहे हैं डील मॉड्यूल में, तो वो ऑटोमेटिकली क्या हो रहा है, इंश्योरेंस वाले में भी जा रहा है और इंश्योरेंस में जो आईडी Create हो रही है उस फॉर्म से, वो वाली आईडी वो यहाँ पे भी अपडेट कर रहा है। हम्म, बाकी हम यहाँ से रिलेटेड लिस्ट भी Create कर सकते हैं इसकी। हम्म, बस मुझे ये मैं फॉर्म आईडी गेट कर रही हूँ, यानी कि वो इंश्योरेंस वाले फॉर्म की यहाँ पे आईडी मैं गेट करा रही हूँ।
डन। सो, ये हमने जो फंक्शन लिखा था वो इसलिए लिखा था कि डील में जब भी हम Create कर रहे हैं वो ऑटोमेटिकली इंश्योरेंस में जा रहा है और इंश्योरेंस में जो रिकॉर्ड यानी कि जो फॉर्म ये आईडी Create हो रही है पर्टिकुलर वो मेरी डील के अंदर मैं उसको अपडेट करा रही हूँ। तो ये तो हमारा Create पे लिखा था। अभी ये काम भी सही कर रहा है जैसे कि हमने देख ही लिया है इसमें। अब आते हैं अपडेट पे। अगर मैं कोई सेम ही चीज़ अपडेट करती हूँ, अपडेट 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 ये रहा, इसको ओपन कर देते हैं। तो इस पे मैं क्या करा रही हूँ, जब भी मैं डील में अपडेट करा मतलब कि कोई भी चेंजेस कर रही हूँ वो मेरा ऑटोमेटिकली क्या हो इंश्योरेंस में भी अपडेट हो जाए। अब ज़रूरी नहीं होता ना कि मैंने यहाँ पे एक बार Create कर दिया Create कर दिया, लेकिन हो सकता है कि चेंज आ जाए कभी, तो हम उसमें अब उस केस में हम अपडेट भी करा रहे हैं। तो मैंने सबसे पहले डेट एक वेरिएबल सेट करके आईडी से डेटा फेच कर लिया, इन्फो करा लिया। फिर मैंने एक नेम वहाँ पे डील नेम गेट किया, यानी कि जो फील्ड मैंने वहाँ पे मैप करी है वहाँ से मैंने डील नेम गेट किया, क्योंकि अपडेट में भी तो सारी चीज़ें ही अपडेट होंगी। नेम एक वेरिएबल था, मैंने उसके अंदर डील नेम को गेट कर लिया यहाँ से, यानी कि इस डील की आईडी से मैंने नेम को गेट कर लिया है। और इसके बाद फिर मैंने एक मैप बनाया है, जो हमने वहाँ किया था वही यहाँ पे किया है, बस यहाँ पे हमने Update Record की क्वेरी चलाई है। इंश्योरेंस वाले में सेम आईडी, यानी कि जो आईडी मेरी वहाँ से आई है, यहाँ मैंने पैरामीटर दिया है, यानी कि ये वाली जो आईडी डील की आईडी और डील इनवॉइस आईडी, इनवॉइस आईडी यानी कि जो मेरा फॉर्म इनवॉइस आईडी वो है जो मैंने वहाँ पे फॉर्म में फील्ड लिया है, यानी कि डील के अंदर मैंने एक फील्ड बनाया था ये फॉर्म आईडी, तो यही आईडी मैं यहाँ पे आई मैप करा रही हूँ और उसको मैंने रिस्पॉन्स इन्फो करा लिया रिस्पॉन्स, तो वो मेरा अपडेट भी काम कर रहा है उस अकॉर्डिंगली। तो ये बेसिकली इसीलिए ही था कि हम किसी रिकॉर्ड को अगर कहीं पे किसी फॉर्म में Create करके कहीं और Create करना चाहते हैं या अपडेट करना चाहते हैं तो ये हम इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। मैंने वर्कफ्लो में ट्रिगर कराए हैं ये दोनों फंक्शन। वर्कफ्लो में कोई कंडीशन नहीं है, एडिट पे चल रहा है वो Create पे चल रहा है और फंक्शन अटैच है, सिंपल। सो एक बार आप भी इसको ट्राई कर लीजिए और जाने से पहले प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल, क्योंकि सब्सक्राइबर बहुत ज़रूरी हैं। That's it. Okay, thank you so much guys, thank you.